नवगिशिया में पहली बार आदूने तक्नीक से बना एक खुश सुरत कॉफी सॉप एवं रेस्टूरें कुहान पोखड के सामने दोव सालरो नवगिशिया वीज एवं नन्वेज दोनों उपलब्द है तीजा बर्गर नूडल्स जूस होड एंड कॉल्ड कॉफी तंदोरी सहित कई आईजम कुपलब्द है विशेज आकरसें कॉफी का आनंद लें मादर 15 रुपे से साथ परिवार के साथ जूले पर लेखाने पीने का आनंद प्रतीक रविवार को 30% की भारी छूटी होम डिलेवरी उपलब्द है संपर्क करें 7549-8885-97 अब भोचपूरी में भी पढ़िये राम चलित मानस लोग्डाउन में इस सिक्षक ने दिया पवित्र ग्रंथ को नया दिए नमस्कार मैं हुनी दिशार आप देखने जिये फूट लग्डाउन के दरान घर में रहने को मजबूर हुए लोग यू तो कई तरह के काम करते हुए दिखे लेकिन वहीं कुछ लोग ऐसे भी थे जिन्होंने इस समय को कुछ नया करने के लिए बिताया ऐसे हैं एक व्यक्ति ने पवित्र राम चलेत्र मानस की पूरी गाथा को भोजपूरी में लिख डाला यू तो राम चलेत्र मानस को कई भासाओं में रुपांगर्ट किया गया है लेकिन भोजपूरी भासा में इसे अब तक शायद ही लिखा गया होगा अपरादी घटना को अनजाम देने के फिराक में थे अपराधी ग्रामिनों ने धर्कर जम करकी पिताए चुड़ा कर लाज के लिए मायागजय अस्पिताल भरती कराया जहां ओद्योग एक थाना छेतु के फते पुर्णिवासी मुहमत सुंशाह की हालत नाजुक बताई गारी है। पर अंकुस लगाने में विफल हो गए तब पब्लिक ने खुद से की जिम्मेदारी उठा ली। वहीं दूसरी तरफ मानव स्रिंकला को लेकर जपा जदियू लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं। जदियू के राष्ट्य प्रवक्ता निरज कुमार ने कहा है कि तेजस्वी यादव और राजत की नियत पर सवाल उठाते हुए उन्होंने कहा है कि खिसानों की हित की बात वह लोग कर रहे हैं। जिन्होंने अपने सासन में नौकरी दिलाने के नाम पर सेकडो किसानों की जवेन हरब ली थी। नितिस सरकार में कोई काम नहीं होता। इसकी बात हम निरंतर करते रहेंगे। हिम्मत है तो हमें गिरपतार करें। नितिस कुमार ने सोसल मेडिया को लेकर जिस काले कानून को बनाया है उसे हर कीमत पर उन्हें वापस लेना होगा। बिहार में 48 इंसानी हड़ियों के साथ तसकर गिरपतार नेपाल में कर रहा था सप्लाई। व्यक्ति को गिरपतार कर लिया गया है। पकड़ा गया सक्स हटी की सप्लाई करने के लिए नेपाल जा रहा था। रुपेश हत्याकान में पुलीस की हर थ्योरी फेल सत्रा दिन बाद भी खाली रही पुलीस के हाथ। इंडिको के एरलाइन्स मेनेजर रुपेश कुमार सिंग की हत्या को हुए 17 दिन गुजर चुके हैं। 12 जन्वरी को रुपेश सिंग की हत्या पुनाईश की सित उनके ही अपार्टमेंट के गैट पर की गई थी। अपड़ाधियों ने ताबर तोर फाइरिंग कर उन्हें मौट के घाट उतार दिया था। लेकिन जांच की 17 दिन बाद गुजर गये हैं। बाबजुद पुलीस अब तक किसी भी थ्योरी को प्रूफ नहीं कर पा रही है। 17 दिन तक पुलीस का हाथ विल्कुल खाली है। ऐसे में इस हाइप प्रूफाइल मर्डर को लेकर अब चर्चा होने लगी है कि रुपे सत्याकान का सायद ही खुलासा हो पाएगा। ठंड से सिकुर गया बिहार, नहीं है राहत के असार। राज़ानी पटना समेट पूरे सुबा भीसं सितलहर की चपेट में है। राज के लगबग नौजिले में सितलहर का प्रकूफ ऐसा है कि जन जीवन अस्तव्यस्त हो गया है। इसकी वज़ा से लोग अपना काम नहीं कर पा रहे हैं। पिली जानकारी के मुताबिक फिलाल इसमें बहुत बदलाओ की उमीद नहीं नजड़ा रही है। हपते भर्प तक बरफीली हवाओं का दोर जारी रहेगा। सुबा के वक्त कोहरे का कहर भी देखने को मिल लेगा। बिहार के दो DSP पर कारवाई ग्रीविभाग ने कसा सिकणजा जांच में भारी गरवरी का रहोग बिहार में पावाई काम में लापरवाई और जांच में गरवरी को लेकर बिहार सरकार के या कारिवाई शुरू कर दी है। ग्री विभाग की ओर से जारी आदेश के मुताविक आरा के तत्काली DSP और पुर्णिया के अनुमंडल पुलीस पताधिकारी पंकच कुमार और नरकटिया गंज के तत्काल DSP अमन कुमार पर विभागिया कारवाई संचालित करने का आदेश दिया गया है। मतन थाली मात्र 150 रुपए एवं मतन थाली 195 रुपए में उपलब्ध है। स्वाद के लिए अवस्य पधारे सुन्दरम अहुना मतन, राजेंद्र कॉलोनी मोर नवकशिया, फ्री हॉम दिलेवरी के लिए उपलब्ध है। संपड़क करे 86034-93747। और मुल्ली पर खुल कर खड़ित्दारी पाएं। होम डिलेवरी। ओइमार्ट के मोबाइल एप के सिधे वाट्सप से कड़े संपड़क सामान का लिष्ट या फोटो खीच कर भेजे कराएं बुकिंग। संपड़क करे 8340371787, 7325052437।